बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब? मैं हूं ijaz Ansari और आप देख रहे हैं ijaz Ansari food secrets. अल्लाह बरकत दे आपके खानों में, आपके रिज़्क में, आपके जायकों में। तो मेरे प्यारे प्यारे दोस्तों, आज मैं आपके लिए बहुत ही स्पेशल peshawari namkeen gosht की Recipe लेके आया हूं और इंशाअल्लाह मैं आपको बेस्ट तरीका बताऊंगा इसको बनाने का, सबसे आसान और सबसे जानदार। मैं आपको बताऊंगा कि कौन से मसाले इसमें डालने हैं और कौन से मसाले इसमें हरगिज़ नहीं डालने। इंशाअल्लाह आज की Recipe बहुत ही मज़ेदार होने वाली है और बहुत सी बातें भी आपको सिखाऊंगा। तो सबसे पहले बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अगर आपके घर में प्रेशर कुकर है तो आपको किसी तसले के गिर्द आटा लगाने की कोई ज़रूरत नहीं है, ठीक है। ये सेम प्रोसीजर होता है और इसमें कोई फ़र्क नहीं होता। यहाँ पे हमने हाफ कप लिया है कुकिंग ऑयल का और जो मेरे पास 1 kg meet था इसको मैंने धोकर इस ड्रेन के अंदर, इस टोकरी के अंदर रख दिया था ताकि इसका पानी अच्छे से निकल जाए। ये बहुत अहम स्टेप होता है, इन छोटी छोटी बातों को आप इग्नोर ना किया करें, ठीक है। अब हमने जस्ट ऑयल के अंदर इस मीट को डाल देना है और इसकी हमने करनी है लंबी चौड़ी भुनाई, मतलब इसको फ्राई करना है यहाँ पे हमने। तो यहाँ पे इसको हम थोड़ा सा पका लेंगे। ये देखें जी। अच्छा, ये नॉन स्टिक में या तसले में अगर आप बनाएंगे तो आपको बहुत ज़्यादा टाइम लग जाएगा, मतलब कोई 1.5 घंटे का काम है ये। तो इसमें लहसुन जाएगा, फ्रेश लहसुन आपने पेस्ट बना के इसमें ऐड करना है और ये है अदरक, ठीक है, जिंजर, दोनों 1-1 टेबल स्पून लिया है मैंने। और ये इसलिए ऐड करेंगे इसमें ताकि हमारा जो मीट है इसकी स्मेल ख़त्म हो सके और इसमें एक मज़ेदार सी खुशबू आ सके। तो ये बहुत ज़रूरी है इस Recipe में, सबसे अहम जो मसाला है हमारा वो यही है। तो इसमें इसकी हम ख़ासी भुनाई करेंगे, लंबी चौड़ी, तकरीबन 10 से 12 मिनट, ठीक हो गया। तो यहाँ पे देखें गोश्त का जो कलर है वो चेंज हो चुका है। अच्छा, मैं आपको इसके बारे में बताऊं कि ये 2 बड़ी इलायची हैं, ठीक है। ये मैं पर्सनली इस डिश में ऐड कर रहा हूँ, वैसे नॉर्मली ये ऐड नहीं होती, लेकिन देखें हर जो कुक होता है, शेफ़ होता है, उसके कुछ अपने तरीके भी होते हैं। तो ये इस Recipe में ऐड नहीं होता, लेकिन मैं ऐड कर रहा हूँ। आप जब बनाएं, जो मुझे फॉलो करते हैं, मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि ये 2 बड़ी इलायचियाँ 1 kg meet के अंदर आपने ज़रूर ऐड करनी है, एक बात। और दूसरी बात, अगर आपके पास चर्बी अवेलेबल हो, जैसे आप देख रहे हैं इसमें चर्बी के काफ़ी पीसेज हैं, तो ये भी आपने इसमें ऐड करनी है। तो यहाँ पे देखें तकरीबन 12 से 15 मिनट हो चुके हैं। इसको मैंने अदरक लहसुन के पेस्ट में और 2 बड़ी इलायचियों में अच्छे से फ्राई कर लिया है। ये फ्राई करना इसलिए ज़रूरी है कि इसके ऊपर एक फ्लेवर सा आ जाता है, तो जो इसको बहुत ही लजीज बनाता है। अब यहाँ पे मैं टमाटर ऐड कर रहा हूँ। अगर आप पेशावर जाएँ, namkeen gosht की Recipe लें और एक ये टीस्पून नमक है इसमें, ठीक है। तो आपको कुछ रेस्टोरेंट्स में टमाटर ऐड करने वाले मिलेंगे, कुछ शेफ़ ऐड नहीं करेंगे। तो ये दोनों ही रेसिपीज़ कॉमन है, ठीक है। कुछ लोग जो होटल्स हैं पेशावर में वो ऐड करते हैं, कुछ नहीं ऐड करते। मुझे पसंद है, आपको पता है मेरे टमाटर फेवरेट है तो मैं ऐड करूँगा। और ये अथेंटिक Recipe है। और नमक जो है वो इस Recipe का इकलौता मसाला है। तो एक गिलास इसमें अब हम पानी का ऐड कर देंगे। मैंने तकरीबन 12 से 13 मिनट गोश्त को फ्राई किया हुआ है, ठीक है। और जो टमाटर थे इसका छिलका मैंने अभी उतार लिया, बाद में उतारना थोड़ा सा मुझसे मुश्किल हो जाता है। तो जस्ट नमक ऐड किया मैंने मसालों में, ठीक है। और इसके अंदर कोई मसाला हरगिज़ नहीं जाएगा। अगर आप चाहें तो काली मिर्च एंड पे ऐड कर सकते हैं, लेकिन बेसिकली वो इस Recipe में नहीं है। प्रेशर कुकर का आप ढक्कन रखते हैं, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, और इसको हम पकाएंगे तकरीबन 20 मिनट। देखें जो पतीला होता है ना, जिसके अंदर वो साइड पे आटा लगा के इस Recipe को बनाया जाता है, वो उस कंडीशन में है अगर आपके पास प्रेशर कुकर अवेलेबल नहीं है तो, ठीक है। जब प्रेशर कुकर की सहूलत है तो आपको क्या ज़रूरत है इतना सारा आटा साइड पे ज़ाया करने की। उस आटे का मकसद क्या होता है? जस्ट स्टीम को रोकना। तो हमारे पास अल्हम्दुलिल्लाह एक टेक्निकल चीज़ मौजूद है, तो हम आटा क्यों साइडों पे घुमाएं। तो वो ये लें जी, माशाअल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। यहाँ पे जो हमारा गोश्त है उसको हम चेक करेंगे कि क्या ये उतना गल चुका है जितना हमें चाहिए। देखिए नॉर्मली इसको जस्ट 15 मिनट लगाया जाता है मटन को, लेकिन इसको आपने 20 से 25 मिनट लगाना है। ये देखें आप, माशाल्लाह, देखिए मक्खन की तरह बोटी हो चुकी है। मैं Recipe के एंड पे आपको ना बोटी अच्छे से तोड़ मरोड़ के सब तरीके से दिखाऊंगा। अब यहाँ पे मुझे हल्का सा इसके अंदर ना ये यहनी नज़र आ रही है, तो आंच तेज़ कर लेंगे, यहनी को अपने टेस्ट के मुताबिक थोड़ा सा कम कर लेंगे। नमक 1 टीस्पून ही जाएगा, इससे ज़्यादा आपने प्लीज़ ऐड नहीं करना, क्योंकि मटन के अंदर अपना भी नमक होता है और इसके अलावा इसमें कोई ग्रेवी प्याज वगैरह तो है नहीं। नमक ज़्यादा ऐड कर दिया तो आपकी Recipe ख़राब हो जाएगी। ये लें जी, तकरीबन इसको हमने 7 से 8 मिनट तेज़ आंच के ऊपर पकाया और यहनी जो है हमारी ऑलमोस्ट ड्राई होने वाली है, जितनी मतलब हमें चाहिए। तो इसको निकालते हैं प्लेट में, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो ये देखिए आप लुक देखें, इसके अंदर कोई मसाला नमक के अलावा हमने नहीं डाला। तो वो माशाअल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, देखें जी देखें, ये है मेरे अल्लाह की शान, उसकी रहमतें नेमतें और बरकतें जो दी उसने हमारे हाथों में, हमारे खानों में। तो मेरे प्यारे प्यारे दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि ये नान या रोटी चपाती इवन चावलों के साथ भी नहीं सर्व किया जाता, ये ऐसे ही सर्व किया जाता है। इसको ऐसे ही आपने अपने प्यारे प्यारे हाथों के साथ पकड़ के और इस तरह से इसको देखें, ये माशाअल्लाह बिल्कुल मक्खन की तरह है और मेरे मुंह में पानी आ रहा है। मैं इसको हाथों से ही खाऊंगा, चम्मच का इस्तेमाल हरगिज़ नहीं करूँगा।
तो मेरे प्यारे प्यारे दोस्तों, अगर आपको लगता है मैंने कुछ भी अच्छा या मज़े का आपको सिखाया या दिखाया तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। ये आपकी तरफ से एक प्यार होता है, मोहब्बत होती है, आपकी तरफ से हमें एक इनाम होता है, तो हमें इनाम से नवाजिए और Ijaz Ansari को दीजिए इजाज़त। अगली वीडियो तक अल्लाह हाफिज़।